दिल्ली एमदाबाद हाईवे पर पाली से कुछ आगे सांडेरा हो यह सिरोही से पहले कहा है यहाँ पर आप देखिए कि यह विरामी नदी यहाँ पर इस वक्त ओवर्फ्लो हो रही है और इसकी वज़े से यहाँ पर काफी लोग फस गे इनको रेस्क्यू करके निकाला गया ह सामने देख सकते हैं कि नदी के बीच कि वहां पर अब आप देखिए कि किस तरीके से रिस्क है वहां पर लोग जो ट्रॉक द्राइवर थे उनको यहां पर बचाया गया आप ने निकाला था कितने लोग थे जैन सर फर्ट वाल एटरब में दो तीन जवान दो बंदे थे उसके बाद सेकर्ड में तीन थे और थर्ड वाले में एक था फर्ट वाले में तीन जवान थे तो मैं सर आपको मेरा परिचे कराना चाहूंगा मैं हवालदार मुरूमकार 117 हम लोग जोद्पूर से आये थे रेक्ष्क्यू करने के लिए हम आगे जाने वाले थे लेकिन किसी कारण वर्ष जाने पाए तो हमें यहाँ पर पता चला कि यहाँ पर सिविल जनता फशी विये तो हमने हमारे तरफ से पूरी कोशिश की और उनको बयाद आगे का सांचोर कि justement से निकलेंगे आप आगे ? आप यहें यहाँ से निकलेंगे आप आप को शायो जायो किस तरफ गया है बचा आपने West Government से बचाने से किस तरीके से हमने रहें बचान टैक्टर था एक तेक्टर ता एक तो हमारे रिक्क रोड के परोली के लिए थी और रोफकीश की कि अच अब खुशे वे थे तरय किट्नी मज़ा है आप बारे बजे आए थे आप बारा बजे से अब तो खुशे वे थे आप अब बड़ा खुशे वेते हैं एपार थे नदी के बीच में बड़ा थे आप तो जानी निकले जा रही है यह भाई नहीं आते तो बसते भी नहीं तो जाने को रस्ता नहीं है अभी एक गंटा ट्रक नहीं फसा हुआ है हम पैदल आये तो आप देखिए किस तरीके से आपका भी ट्रक कहड़ा है यह देखिए कि इस वक्त विपर जोई तूफा ने जो अरब सागर से उठा जुख्वान उसके बाद में उसने किस तरीके से कि इस तूफान का जो कहर है वो बरप्र अपर यहां को पर आपकी तरीके से पीछे देखिए कि यह त्रक पसे में अंदर पसे में और यहां पर आप देखिए कि यह नदी का बहाव कितना तेज यह बामनी नदी केते हैं इसको और यहां पर अब हाइवे आपको नजर नहीं आ रहा दूर तक्रीबन यह यहां से तक्रीबन तीन सो मिटर इस हाइवे पर यह नदी बेह रही है बीच में से पुरा कटा वे हाइवे और पीछे बड़ी संग्या गंदर इसके बीच में फस के से कहर बरपारा विपरजोई तूफान इसका अप अंदाजा लगा सकते हैं कि हाइवे के ऊपर से नदी बेह रही है और कांडला फोर्ट को और दिल्ली से जोडने वाला एहमदाबाद को दिल्ली से जोडने वाला हाइवे इस वक्त आप नदी के कटा बाहव की वज़े स से बंद हो गया कटाव इसलिए पीछे से दोनों तरफ से ट्राफिक रोक दिया गया तकरीबन कई किलोमेटर लंबी इस हाइवे पर कटा रहे हैं अब देखिए कि यह साचोर जा रही थी सेना की टीम अगर नहीं पहुंश थी तो यह ड्राइवर के साथ में क्या होता इसका इन ट्रेक टाइवर को सुरक्षित तरीके से निकाल लिया गया पानी देखिए कि आप तहां तक है नदी का बहाव देखिया रद्र रूप ले रही है नदी इसी तरीके से राधस्तान के अंदर कई नदियां उफ़ान पर है गोत्मी नदी जो उधेपूर को अजमेर से कने चुकी है इस वज़े से लोगों के सामने परेशानी है राधसमन में दो लोगों की मौत हो चुकी है और यहां पर लोग इस तरीके से फसे रहा हलाकि सेनान उनको बचाया रेस्क्यू करके